Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने Accounts की स्ट्रेटेजी देखने वाले हैं। अभी भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने Accounts पढ़नी स्टार्ट नहीं करी और उनका क्वेश्चन है कि अगर हम अभी अपनी Accounts स्टार्ट करते हैं तो क्या हम कोर्स को कंप्लीट कर पाएंगे? सो यस गाइज, आप 20 दिन के अंदर अपनी अगर स्ट्रेटेजी बना के पढ़ाई करोगे तो Accounts इजीली कंप्लीट कर सकते कर सकते हो, लेकिन स्ट्रेटेजी होनी बहुत ज़रूरी है। विदाउट स्ट्रेटेजी मतलब अंधेरे कमरे में चल रहे हो तो आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, लेकिन टॉर्च लेके जब चलोगे तो रिजल्ट मिलेगा, आपको दरवाज़ा भी मिल जाएगा, तिजोरी की चाबी भी मिल जाएगी, राइट। अब गाइस सबसे पहले स्ट्रेटेजी कैसे बनानी है वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन लेकिन अगर अभी तक आप Accounts को सीरियसली नहीं ले रहे थे, सिर्फ 15 मिनट, आधा घंटा या एक घंटा पढ़ रहे थे, तो गाइस वो नहीं चलेगा। अब आपको Accounts को टाइम देना है। देखो मैं भी क्रैश कोर्स जब कराती हूँ, 20 दिन के अंदर हमें Accounts कंप्लीट कराना होता है, तो टाइम देते हैं। हम भी क्लासेस अपनी 2 से 2.5 घंटा तक करते हैं ताकि कोर्स कंप्लीट हो, बच्चे को समझ आए, प्रैक्टिस भी हो साथ के साथ, ठीक है। तो आपको समय देना है। अब कितना टाइम देना है सबसे पहले उसकी बात करती हूँ। तो गाइज आपको टाइम अराउंड 2.5 घंटे से 3 घंटे के बीच में मिनिमम देना है। मैक्सिमम आपकी श्रद्धा है, जितना मर्जी दो, लेकिन मिनिमम इतना तो देना है अपने 20 डेज में Accounts को कंप्लीट करने के लिए। यकीन मानिए गाइज, अगर आप एक स्ट्रेटजी के तौर पर जब पढ़ाई करोगे ना तो 40 आउट ऑफ 40 आप अभी भी अचीव कर सकते हो। लेकिन स्ट्रेटेजी, बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो एंड में आके ही पढ़ते हैं और क्रैश कोर्स करते हैं और उसके बाद उनके 40 आउट ऑफ 40 का उस समय पर तो हमारे वैसे वाले पेपर होते थे सब्जेक्टिव टाइप, लेकिन अब तो एमसीक्यूज है, आपको प्रैक्टिस चाहिए और एमसीक्यूज में भी प्रैक्टिस गाइस करनी पड़ेगी आपको। तो आपके 40 आउट ऑफ 40 इजीली आ सकते हैं, लेकिन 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 आपको समय देख लो कितना देना है, 2.5 से 3 घंटा देना है। अगर नहीं दोगे तो स्ट्रेटेजी कंप्लीट नहीं होगी। तो आपको सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या है, टाइम देने की। तो वो अपने आप से प्रॉमिस कर लो कि मुझे टाइम देना है और मुझे अपने कोर्स को कंप्लीट करना है। 20 से 21वां दिन भी ना हो मेरा, 20 दिन में कंप्लीट हो जाए। अब गाइज मैं बात करती हूँ स्ट्रेटेजी कैसे बनानी है, कौन से चैप्टर कितने दिन में कवर किए जा सकते हैं, क्योंकि मैं भी कराती हूँ आप लोगों के लिए मे भी हो सकता है वो फर्स्ट टाइम हो। इससे पहले अगर आपने कोई चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि कितना डिफिकल्ट है, आसान है, राइट। लेकिन गाइज अब मैं आपको बता रही हूँ कि ये चैप्टर्स आप कितने दिन में कर सकते हो, लेकिन टारगेट जब रखोगे तभी होंगे। फंडामेंटल चैप्टर पार्टनरशिप का जो है गाइज, जिसमें आपके पास एडजस्टमेंट, कैपिटल अकाउंट बनाना, interest on drawing, interest on capital, बहुत जो इजी इजी टॉपिक है वो आप एक दिन के अंदर कवर करो। जैसे interest on capital, interest on drawing बहुत इजी से है, 10-10 मिनट की मेरी वीडियोस हैं, आप देखोगे क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। 4 से 5 इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, फिर एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करो।
उसके बाद मेन टॉपिक पर आ जाना आप, पास्ट एडजस्टमेंट है जैसे आपका, ठीक है, गारंटी ऑफ प्रॉफिट है, इसमें आपको टाइम लगेगा, नया कंसेप्ट होगा, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करोगे तो पहली बार में नहीं निकलेंगे, उसमें ऑफ कोर्स आपको टाइम लगेगा, तो एक दिन आप मान लो। लेकिन मैंने फिर भी इस चैप्टर को तीन दिन लिखे हैं। लाइक आप तीन दिन में अगर ढाई से तीन घंटा डेली पढ़ते हो, फंडामेंटल कंप्लीट हो जाएगा। कोई दिक्कत हो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दो, पिक खींच कर भेज दो, बता दूंगी, लेकिन तीन दिन के अंदर फंडामेंटल कंप्लीट है। गुडविल की अगर बात करूँ गाइस, गुडविल वैल्यूएशन तीन मेथड है सिर्फ गुडविल वैल्यूएशन के, दो दिन के अंदर हो जाता है। वैसे तो इसके सिर्फ एग्जाम्पल है गाइस सत्रह से अठारह, सिर्फ अगर एग्जाम्पल बहुत अच्छी तरीके से कर लेते हो कंसेप्ट के साथ, उसके बाद एमसीक्यूज ट्राई करो, दो दिन के अंदर आसानी से हो जाएगा। चेंज इन पीएसआर, इसमें आपको नए कंसेप्ट देखने को मिलेंगे, जैसे workman compensation reserve, investment fluctuation reserve, दो दिन में ये हो जाता है, ज़्यादा नहीं है इसमें कंसेप्ट, सिर्फ आपको रेशियोज निकालना यानी कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो और गेनिंग रेशियो निकालना सीखना है। उसके बाद आपको कंसेप्ट समझना है किस चीज़ का, वर्कमैन कंपेंसेशन, इन्वेस्टमेंट और रिजर्व्स का। दैट्स इट। रीवैल्यूएशन अकाउंट आधे घंटे का काम है। रीवैल्यूएशन अकाउंट अगर नहीं आता आप लोगों को बनाना, वीडियोस में बताया गया है गाइस, बहुत आसान होता है बनाना। आप दो दिन के अंदर इस चैप्टर को आराम से कंप्लीट कर सकते हो। अगर दस दस पंद्रह मिनट की वीडियो भी देखोगे, उसके साथ कंसेप्ट समझोगे, आराम से हो जाएगा। उसके बाद आती है बात एडमिशन की। एडमिशन चैप्टर तो गाइज आज के टाइम में एक दिन में कंप्लीट हो जाता है। एडमिशन एक दिन में हो जाता है, जो पहले हम लोगों को खुद ही एक हफ्ता लगता था, आज के टाइम में हम एक से दो दिन के अंदर कंप्लीट करा देते हैं एडमिशन। क्यों? क्योंकि एडमिशन में सिक्सटी परसेंट कोर्स आपका कट गया है, सिर्फ रिवैल्यूएशन तक आपको करना है, तो तीन दिन मैक्सिमम है, इससे कम समय में ही आप इसे कंप्लीट कर लोगे। सो एडमिशन तीन दिन मान लो, ठीक है। Share capital again lengthy chapter है, बड़ा है, बहुत सारे कंसेप्ट है, इसलिए इसको पाँच दिन दिए हैं। कितने दिन दिए हैं? पाँच दिन। लेकिन डेली प्रैक्टिस कितनी होनी चाहिए? ढाई से तीन घंटे, तभी शेयर कैपिटल हो पाएगा। कंसेप्ट की नॉलेज इसमें मांगते हैं हम लोग कि शेयर कैपिटल मतलब दिमाग आपका चालू रहना चाहिए, सारी चीज़ें आपके माइंड में होनी चाहिए। तो लगकर प्रैक्टिस करोगे पाँच दिन में हो जाएगा, लगकर नहीं करोगे तो पंद्रह दिन भी बच्चों को कम पड़ते हैं, ठीक है। तो आप अगर लगकर प्रैक्टिस करते हो, फुल कॉन्सेंट्रेशन के साथ करते हो, तो शेयर कैपिटल पाँच दिन में कर सकते हो। बात आती है रेशियोज की। टोटल कितने रेशियोज है आपकी बुक में? पंद्रह रेशियोज है, ठीक है। पंद्रह रेशो को भी अगर आप एक दिन में पांच रेशो करते हो तो पाँच या पंद्रह, तीन दिन में कंप्लीट हो जाते हैं। मैं कहती हूँ चार दिन ले लो, चार दिन में रेशोज आराम से कंप्लीट होगा हंसते खेलते हुए, लेकिन समय देना होगा। तो चार दिन में आप अपना रेशो कंप्लीट कर सकते हो। चैप्टर वन एंड टू एक दिन का काम है। थ्योरी की मेरी दस दस मिनट की वीडियोस है, कर लो कवर, उससे रीड आउट करो बुक से, थ्योरी हो जाएगा। अब अगर आप इसे काउंट करोगे गाइज, ये तो हो गए आपके टेन डेज़ और ये हो गए आपके टेन डेज़। टेन और टेन कितने हो गए हमारे? ट्वेंटी डेज़। तो ट्वेंटी डेज़ में हम अपने Accounts को बहुत ईजिली हंसते खेलते हुए कंप्लीट कर सकते हैं। हंसते खेलते का मतलब ये नहीं है कि बाहर जाके खेलने लग गए या फ़ोन में पबजी खेल ली या फिर इंस्टा चला लिया। प्लीज़ अपने फ़ोन को थोड़ा सा दूर रखिए और ढाई से तीन घंटा पढ़ने में दीजिए। यूज़फुल समय है इस समय अक्टूबर का। नवंबर में एक बार पेपर स्टार्ट हो गए गाइज, ये स्ट्रेटेजीज कुछ काम नहीं आएंगी नवंबर के समय पर, क्योंकि उस समय पेपर की टेंशन होगी, पेपर का पढ़ोगे और इतना माइंड सबसे ज़्यादा जो चिंता में रहेगा वो नवंबर में रहेगा। तो इसलिए अक्टूबर एक ऐसा गोल्डन टाइम पीरियड है आप लोगों के सामने कि इसको यूटिलाइज करो, स्ट्रैटेजीज को बनाओ जिस तरीके से मैं बना रही हूँ गाइज, आप इसे अपने पास लिख कर रखो, टारगेट रखो, तभी आप अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हो। जो ये चालीस बटा चालीस मार्क्स है, लाने कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन it requires your hard work. तो मेहनत करोगे, पढ़ोगे, आ जाएंगे, बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। और जहाँ पर भी दिक्कत हो तो मैं तो हूँ ही आप लोगों के साथ, इंस्टाग्राम पर या फिर youtube पे कमेंट के थ्रू आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.